नेहा जी हमारे साथ है और बताने के लिए तैयार है। अच्छी खबर जो आ रही है यूरोप से। क्या है यूरोप से बढ़िया खबर? नेहा बताइए।
सर अच्छी खबर तो ये है कि फाइनली आज यूक्रेन और रशिया के बीच में डील पे हस्ताक्षर हो जाएगा।
ओके।
Turkey और संयुक्त राष्ट्र के जो जनरल सेक्रेटरी हैं उनके प्रेजेंस में ये हस्ताक्षर होने वाला तो हम मान के चल रहे हैं कि फाइनली फाइनली वो पांच महीनों से जो मामला अटका हुआ था एटलीस्ट ग्रेन के फ्रंट पे, क्योंकि दुनिया में बहुत बड़ा एग्रीकल्चरल क्राइसिस देखने को मिल रहा है और खासतौर से अफ्रीकी देश सर और मिडिल ईस्ट के देश, वहां पर हालत बहुत बुरी है। तो ये एक बहुत अच्छी खबर आई है और उस खबर पे हमने देखा कि तुरंत अंतर्राष्ट्रीय बाजार में जितनी एग्री Commodities हैं सब में गिरावट देखने को मिली है। वैसे भी प्रेशर में थी लेकिन कुछ फ्रेश लोज बनते देखें। बेसिकली ये करेक्शन है, पिछले साल के मुकाबले अगर देखा जाए तो अभी भी कीमतें पॉजिटिव हैं, लेकिन हमने पीक से कीमतों को बहुत हल्का होता हुआ देखा है। फिर चाहे वो खाने के तेल हो, तिलहन हो, अनाज, गेहूं, मक्का, सबकी कीमतें यहां पर मल्टी मंथ लोज पर ट्रेड कर रही हैं। खाने के तेल, तमाम खाने के तेल यहाँ पर एक एक साल के लोज पर है। फटाफट बता देती हूँ, ब्लैक सी के रास्ते अनाज का जो शिपमेंट है अब वो फाइनली खुल जाएगा। एक्सपोर्ट्स पहले भी हो रहे थे यूक्रेन की तरफ से, लेकिन वो रेल, रोड, नदी के रास्ते से, यूरोप के रास्ते से हो रहे थे, जो कि बहुत कम थे, एकदम नेग्लिजिबल। अब फाइनली हो पाएगा। याद रखिए ग्लोबल मार्केट में गेहूं के फ्रंट पर यूक्रेन का 9% का योगदान है। मक्के और सूरजमुखी के फ्रंट पर देखें तो ये सबसे बड़ा सप्लायर है। भारत के लिए ही जो रिक्वायरमेंट का 75% जो सूरजमुखी तेल है वो ये देता है। युद्ध के चलते अभी हमने देखा था कि जो विंटर की क्रॉप थी, जो ठंडी की इनकी क्रॉप थी, वो सवा दो से ढाई करोड़ टन के आसपास की इनके पोर्ट के गोदामों में पांच महीने से पड़ी हुई थी, निकल ही नहीं पा रही थी। ये बात है कि रशिया ने बहुत तबाही मचाई है, इंफ्रास्ट्रक्चर और एग्री इंफ्रास्ट्रक्चर को बहुत टारगेट किया, लेकिन अभी भी कुछ अनाज बताए जा रहे हैं जो कि बचे हुए हैं। इनफैक्ट यूएसडीए की रिपोर्ट तो बताती है कि मक्के का आठ गुना और गेहूं का चौगुना भंडार यूक्रेन के पास है। ये बात सही है कि यूएसडीए ने अपनी मंथली रिपोर्ट में कहा है कि गेहूं का उत्पादन थोड़ा कम हो सकता है, इनकी तरफ से भी आगे जाकर खेती थोड़ी प्रभावित होती दिख रही है, लेकिन ये जो गेहूं है सर और ये जो अनाज है, एक बार ये ग्लोबल मार्केट में आ जाएगा, खासतौर से अफ्रीकी और मिडिल ईस्ट देशों के लिए, तो इमीडिएटली कीमतों में सॉफ्टनिंग देखने को मिलेगी और वो दिख रही है। मैंने कुछ एक्सपर्ट से बात की है, आईआईएफएल और केडिया Commodities, सबने माना है कि अभी भी पांच से दस परसेंट का करेक्शन अनाज में, खाने के तेलों में, तिलहन में यहां पर देखने को डेफिनेटली मिलने वाला है।
ओके तो ये है आपके लिए खाने पीने की चीजें सस्ती होती हुई दिखेगी दुनिया भर, मान लें।
बिल्कुल सर, हो हुई भी है सर, पीक से कीमतें नीचे आई हैं, थोड़ा और सॉफ्टनिंग दिखेगी और
Thank you. और और मतलब ये ये ये
यहाँ से तो
और करेक्शन।
होने के बाद तो और होगा ना। हाँ, घटाओ घटाओ आप बिल्कुल।
बिल्कुल
हालांकि आपको क्या मार्केट थोड़ा ढीला हो जाता है उनसे सबसे तो बढ़िया, लेकिन ठीक है, अल्टीमेटली थोड़ा महंगाई महंगाई
एक्टिविटीज थोड़ी कम हो जाती है,
इन्फ्लेशन के फ्रंट पर राहत मिल जाती है सर, जरूरी है।
कम राहत मिल जाती है बिल्कुल। तो ये एक अच्छी खबर आपके लिए आती हुई दिख रही।
जरूरी भी है।
दुनिया भर में Commodities के दाम खाने पीने की चीजों के गिरावट की तरफ और आगे बढ़ेंगे।